कल तीसरे चरण के लिए 16 जलों की 99 सीटों पर वोट डाले जाएंगे तीसरा चरण बीजेपी और सपा के लिए काफी एहम है इस चरण में दोनों दलों के कई दिगज की किस्मत का फैसला होने जा रहा है बीजेपी और सपा की बीच कई सीटों पर बड़ा मुकाबला देखने को मेलेगा और यही वज़े है कि दोनों पार्टियों ने इस चरण की कई सीटों को नाक का सवाल बना लिया है लोकतंत्र के सबसे बड़े उत्सब में 16 जिलों की 69 सीटों पर 20 फरवरी को वोटिंग है दोनों प्रमुख दल बीजेपी और सपा के लिए ये तीसरा चरण काफी महत्पूर है क्योंकि पिछली बार बीजेपी ने इस इस इलाके में पंपर बहुमत हासल किया था इसलिए बीजेपी 2017 के प्रदर्शन को इस तीसरे चरण में जरूर दोहराना चाहेगी और आठ सीटें जीतने वाली सपा पिछली कसर को पूरा करना चाहेगी आपको ये बता दें कि तीसरे चरण में कई सियासी दिगजों की किसमत का फैसला होना है समाजवादी पाइटी के रास्ट्रिय अध्यक्ष और प्रदेश के पूर्व मुख्य मंत्री अखिलेश यादव सपा का गड़ कहे जाने वाली करेल सीट से मैदान में है वही बीजेपी ने अखिलेश की घेरा बंदी के लिए यादव परिवार के तौर तरीकों को समझने वाले समाजवादी पाइटी के एक जमाने में खरीबी रहे एस पी बगेल को मैदान में उता रहे इसलिए करेल सीट पर सबी की निगाहे तिक गई है वही तीसरे चरण की दूसरी होट सीट है जस्वंक नगर जहां से अखिलेश यादव के चाचा शुपाल यादव स्टाल ठोक रहे है बीजेपी ने शुपाल यादव के खिलाव अपने युवा चेहरे विवेक शाक्कि पर दाउं लगाया है इन दोनों के अलावा तीसरे चरण की महराजपूर और कन्नोज सीट पर भी सबी की निगाहे टिकी हैं क्योंकि महराजपूर सीट से योगी सरकार में कैबनेट मंत्री सतीश महाना चुनाव मैदान में है महाना आठवी बार किलाव फते करने की पूरी कोशिश करेंगे वही सपा ने सिक समुदाय से तालुक रखने वाले फते बहादूर सिंग को टिकेट दे कर सतीश महाना की घेरे बंदी करने की कोशिश की है तीसरे चरण में एक और हाट सीट है कन्नोज जहां से बीजेपी ने पूर्व आईपियस अधिकारी असीम अरूर को यहाँ तीन बार की सपा विधायक अनिल दोहरे को पटकनी देने के लिए मैदान में उतारा है हलाके असीम अरूर की रहा कोई आसान नहीं है सपा ने सीट को अपनी नाक का सवाल बना लिया है और यहीं वज़े है कि खुद अकले शियादर असीम अरूर का नशा उतारने की बात कह रहे है बात अगर 2017 के विधानसवा चुणाओ की करें तो तीसरे चरण की 69 सीटों में से बीजेपी ने 49 सीटों पर जीत का परचम लहराया था वहीं सपा के खाते में 8 सीटे गई थी जबकि बीएसपी और कॉंग्रेस को एक एक सीट ही मिली थी कुल मिलाकर तीसरे चरण की लड़ाई बेहब दिल्चस्प है बीजेपी और समाजवादी पाटी दोनों के सामने ही अपने अपने गड़ को बचाने की चुनोती है बीजेपी और सपा दोनों के लिए तीसरे चरण का चुनाव एहम है क्योंकि यहीं से यूपी में आगे की चुनावी दिशा तै होनी है